गुड इवनिंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और ब्लॉग मैंने स्टार्ट किया है, जो लास्ट ब्लॉग मैंने ख़त्म किया था वहीं से मैंने स्टार्ट किया है, क्योंकि काफ़ी लंबा हो रहा था वो व्लॉग, तो मैंने क्लिप्स ऐड नहीं करी, छोड़ दी थी, तो वहीं से मैंने स्टार्ट किया है। तो यहाँ पर देखिए दूध आ गया था तो मैंने गर्म होने के लिए रखा था। अभी जो बर्तन जो मॉर्निंग में क्लीन किए थे, दोपहर में खाने पीने के सारे जो भी बर्तन थे वो ड्राई हो गए हैं, तो उनको मैं लगा दूंगी अपनी जगह पर। और उसके बाद करते हैं खाने की तैयारी। तो यहाँ पे देखिए बर्तन सारे मैंने लगा दिए हैं और कढ़ाई रखूँगी, क्योंकि मैं बना रही हूँ यहाँ पर वर्मीसेली, और साथ में कुकर भी चढ़ा दूँगी, दाल रख लूँगी। तो दाल यहाँ पर मैंने चढ़ा दी और यहाँ पे देखिए कढ़ाई में पानी उबल रहा है, कलर देख सकते हैं आप, ये बिल्कुल येलो येलो सा हो गया है, क्योंकि डेली सब्जी बनती है इसमें। तो जब भी मैं कुछ मीठा बनाती हूँ तो इस तरीके से पहले पानी बॉईल कर लेती हूँ। तो क्या होता है ना कि जो भी हम मसाले वगैरह, देखिए कलर चेंज है, बिल्कुल कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। तो जो भी हम मसाले वगैरह से सब्जियाँ वगैरह बनाते हैं ना, तो फिर मीठा कुछ बनाते हैं तो उसमें तीखा सा टेस्ट आता है। तो इसके लिए इस तरीके से करते हैं ना, तो फिर वो टेस्ट तीखापन नहीं आता है मीठे में। तो ये पानी मैंने अच्छे से उबाल लिया, तो जो भी मसाले वगैरह का जो भी रहता है, हम भले कितना भी अच्छे से क्लीन करें, ये ऐसा हो ही जाता है। तो जब भी मुझे कुछ मीठा सेम कढ़ाई में बनाना होता है तो मैं इस तरीके से कर लेती हूँ, तो जो मसालों का तीखापन जो टेस्ट है वो नहीं आता है। तो यहाँ पे बढ़िया से पानी मैंने अच्छे से गर्म करके पानी फेंक दिया है। और यहाँ पर देखिए कढ़ाई वापस चढ़ा दी, गैस ऑन किया है, 1 से 2 चम्मच, छोटी चम्मच जितना घी डाला है और डाल रही हूँ वर्मीसेली। मैं बिना भुनी हुई लाती हूँ, ताकि इससे कई तरीके की चीज़ें बन जाती है। वर्मीसेली जैसे पुलाव बन जाता है, मीठा बन जाता है, खीर बन जाती है, तो मैं बिना भुनी हुई लेकर आती हूँ। फालूदा भी बन जाता है, तो कहीं जगह पे भुनी हुई चाहिए, कहीं बिना भुनी हुई चाहिए। जैसे पुलाव बनाते हैं तो बिना भुनी हुई से बनता है, तो मैं बिना भुनी हुई लाती हूँ। मार्केट में भुनी हुई भी मिल जाती है। तो देखिए घी डाला है और अच्छे से इसको भून लेंगे।
जैसे दूध बच जाता है ना कभी कभार, तो मैं इस तरीके से बना लेती हूँ, तो बच्चों को भी अच्छा लगता है, कुछ मीठा खाने को मिल जाता है। तो देखिए बहुत अच्छे से मैंने भून लिया है इसको। और यहाँ पर देखिए दूध काफ़ी रखा था मेरे पास, 2 दिन से इकट्ठा हो गया था, तो फिर मैंने फिर ज़्यादा हो जाता है तो टेस्ट बिगड़ जाता है, तो छान रही हूँ क्योंकि बच्चों फिर मलाई ज़रा सी भी आएगी ना तो नहीं खाएंगे, तो मैंने छान लिया है। थोड़ा थोड़ा करके छान रही क्योंकि फिर ऐसे छोड़ दूँगी तो वो एकदम से जम जाती है वर्मीसेली। तो बस थोड़ा दूध डालकर छान के मैंने मिक्स किया, उसके बाद बाकी का दूध है वो भी सारा मैंने छान लिया है। और मलाई मैं डाल दूँगी, जो मलाई इकट्ठी करती हूँ उसमें मैं ये मलाई डाल दूँगी, जब भी मैं गर्म करूँगी तो यूज़ हो जाएगी। तो बस, और सेम भगोनी में मैं थोड़ा सा पानी डालूँगी और डाल लूँगी, क्योंकि काफ़ी उसमें दूध लगा रह जाता है तो अच्छा नहीं रहता है, अच्छा नहीं मानते कि वो सिंक में जाए। और वर्मीसेली भी जैसे ऑब्ज़र्व करेगी तो थोड़ा उसमें एडजस्ट हो जाएगा पानी। तो थोड़ा सा बस ये मैंने इसमें पानी डाल के और डाल दिया है अंदर, क्योंकि वर्मीसेली भी फूलेगी तो उसमें पानी थोड़ा तो चाहिए, वरना दूध जलता है फिर, इसीलिए। तो अभी इसको मैंने धीमी आंच पे छोड़ा है, बॉईल होने देंगे। थोड़ी सी केसर के धागे डाले हैं तो कलर आ जाएगा और फ्लेवर भी आ जाएगा इसमें। ऑप्शनल है, आप चाहे तो हो तो डालें, नहीं तो नहीं भी डालेंगे तो भी चलेगा। मेरे पास रखी रहती है तो मैं यूज़ कर लेती हूँ। और यहाँ पर मैंने रख दिए हैं मूंग बॉईल होने के लिए। शाम के खाने की तैयारी है, शाम का ही टाइम है तो शाम के खाने की तैयारी। तो बस दूध रखा था तो सोचा मीठा बना लूँ, इसी तरीके से बना लेती हूँ। कुछ भी प्लानिंग करके नहीं, जो भी रहता है मन करता है चीज़ दिख जाती है तो बना लेती हूँ। तो ड्राई फ्रूट मैंने थोड़े बहुत क्रश किए थे, थोड़े बहुत ऐसे ही उसके अंदर ही मिक्स करके छोड़ दिए थे, बादाम ऐसे ही बच गई थी। तो कभी बनाती हूँ तो एक्स्ट्रा हो जाता है तो इस तरीके से छोड़ देती हूँ रख के। तो बस ये अभी बादाम मैंने थोड़ी बीन के निकाल ली और जो जितना मुझे चाहिए इसमें डालने के लिए वो मैंने निकाल लिया, बाकी वापस फ्रीज़र में रख दूँगी मैं। और ये देखिए वर्मीसेली बहुत अच्छे से फूल गई है। देखिए काफ़ी सारा दूध उसने एब्जॉर्ब कर लिया है। तो बस इसी तरीके का चाहिए मुझे। तो अब यहाँ पे डाल दूँगी मैं चीनी, और ये जो ड्राई फ्रूट रखा है वो मैं डालूँगी इसमें। और अभी जैसे ये और भी जैसे गैस ऑफ करेंगे ना तो ठंडा होते होते और भी इसमें से ये दूध एब्जॉर्ब कर लेगी, इसका यही है। तो देखिए ड्राई फ्रूट मैंने डाल दिया और मिक्स कर लेंगे। बहुत टेस्टी लगता है और इंस्टेंट वाली recipe कई बार मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, अक्सर मैं बनाती हूँ, मतलब काफ़ी बनती है ज़्यादा मेरे घर में ये। इसका पुलाव भी बन जाता है, इस तरीके से बन जाता है, खीर भी बन जाती है, तो रहती ही है। मैं किलो का पैकेट ले आती हूँ।
जो इंस्टेंट वाला है ना, अचानक से मीठा खाना है और ज़्यादा घी वगैरह नहीं खाना है और फटाफट से बनने वाली चीज़ है। हेल्दी भी है क्योंकि सूजी से बनी रहती है ये वर्मीसेली, तो कोई नुकसान भी नहीं करती है और फटाफट से बनने वाली है, बच्चे भी बना लें इसको। तो बस रेडी हो गई है हमारी। गैस मैंने ऑफ़ कर दिया है, बाउल निकाल के ले आई हूँ देखिए, और अब इसको निकाल लेते हैं क्योंकि ऐसी चीज़ें बच्चों को ऐसे बर्तन में ज़्यादा पसंद आती है। ये देखिए वर्मीसेली हमारी रेडी हो गई है। आप लोग भी ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छी बनती है। और यहाँ पर शेयर कर रही हूँ मैं आपके साथ मेरी कुछ शॉपिंग। तो ये देखिए मैंने 2 सूट और एक साड़ी मंगवाई थी, पर साड़ी देखिए दिखने में बहुत अच्छी लग रही है, बहुत प्यारी लग रही है, रिव्यू भी बहुत अच्छे थे, लेकिन मुझे इसका जो कपड़े की क्वालिटी वो पसंद नहीं आई। दिखने में बहुत प्यारी थी साड़ी, बहुत अच्छी थी। देखिए आप, कलर भी अच्छा लग रहा है और बॉर्डर भी अच्छा ही है। कुछ 550 तक की कुछ पड़ी थी मुझे, सेल चालू था तो उस टाइम भी मैंने ऑर्डर कर दी थी, तो 550 में लगभग मुझे पड़ गई थी। बट क्वालिटी कपड़े की मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी, तो मैंने रिटर्न कर दी वो ग्रीन वाली साड़ी। और कुर्ती तो बहुत ही सुंदर आई थी, बहुत ही अच्छी कुर्ती आई थी। तो यहाँ पे देखिए मान्या बोल रही थी कि मैं अनबॉक्सिंग करूँगी, तो मैंने बोला ठीक है चलो कर लो, तो वही खोल रही है, तो उसको खोलने को जम ही नहीं रहा था। तो ये देखिए 2 कुर्ती मैंने मंगवाई है और गोसरी की है ये, अच्छा ब्रांड है, मैंने पहले भी इसकी कुर्ती मंगाई है, 2 कुर्तियाँ मंगाई है तो बहुत अच्छी आई थी वो भी। और ये भी बहुत ही अच्छी, मतलब जो प्राइस में मैंने मंगाई है उस प्राइस के हिसाब से तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी आई थी इसकी कपड़े की। तो एक्सल, डबल एक्सल, एक्सल मंगाया मैंने, क्योंकि एल तो हो जाता है मुझे, लेकिन मैं लूज़ ही मंगाती हूँ ताकि कोई दिक्कत ना हो फिटिंग में, फिर वापस बार बार रिटर्न करो तो हो जाता है रिटर्न वैसे, पर झंझट तो लगता ही है ना, फिर वापस वो आएगा, 3-4 दिन लग जाते हैं आने में। तो मैंने एक्सल मंगाया है ताकि जितना भी मुझे लूज़ होगा तो मैं फ़िटिंग कर लूँगी तो अंदर गैप रहेगा। क्वालिटी बहुत ही अच्छी थी इस ड्रेस की, बहुत अच्छा कपड़ा, एकदम सॉफ्ट मटेरियल है, कॉटन ब्लेंड लिखा था। इतना सॉफ्ट मटेरियल है ना कि जो प्राइस में मुझे मिला है ना, और पैंट भी साथ में है। मुझे सेल चालू था तो मुझे ये ना 807 रुपये में दोनों ड्रेस मुझे पड़ गई, पॉकेट भी है साथ में। नॉर्मल इसका प्राइस लगभग 500 के आसपास ही रहता है, और सेल में मुझे और भी काफ़ी सस्ती, मतलब 100 रुपये का मुझे फ़ायदा हो गया सेल में। और क्वालिटी अच्छी है, सबसे बड़ी बात तो क्वालिटी इतनी अच्छी है, एकदम सॉफ्ट मटेरियल है।
ये देखिए, ये वाला भी बहुत अच्छा था। साइज़ दोनों की एक्सल ही मंगवाई मैंने, क्योंकि फिर पैंट कुर्ती तो लूज़ हो जाती है, लेकिन पैंट में कभी कभी XL में है ना पैंट टाइट हो जाती है, तो XL में परफेक्ट आती है। ये तो वैसे भी पैंट थोड़ी लूज़ ही है मुझे, पर लूज़ ही ठीक रहता है, ज़्यादा टाइट हो तो फिर बैठना उठना चलने में मुझे नहीं लगता है कंफर्टेबल, थोड़ा लूज़ ही चाहिए। कुर्ती को मैं थोड़ा सा फिटिंग कर लूँगी, कमर में से रहती है लूज़ हो जाती है, तो उसको मैं थोड़ा फिटिंग कर लूँगी, और पैंट तो हल्की सी लूज़ ही चाहिए। बहुत ही अच्छी कुर्तियाँ आई है ये, प्राइस वाइज क्वालिटी बहुत अच्छी है। दोनों में एक एक पॉकेट दी हुई है, इलास्टिक है कमर में, और लेंथ भी बहुत अच्छी है। मतलब पैंट की लेंथ भी जैसे ऊंची रहती है ना, कहीं में आती है एंकल लेंथ आती है, तो लेंथ भी अच्छी है इसकी। तो आप लोग चाहें तो ले सकते हैं, लिंक मैं दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो बहुत अच्छा मटेरियल है, आप डेली यूज़ के लिए एक दो बार बाहर भी पहन सकते हैं और डेली यूज़ के लिए भी बहुत अच्छी है। तो चलिए वीडियो को करती हूँ यहीं पर मैं एंड। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें। Thank you for watching.